Like a Hellcat.
तो कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है शुभरायन और आज मैं बहुत दिनों के बाद खेल रहा हूँ एट लास्ट फ्री फायर। पता नहीं मुझे अभी उतना ज़्यादा फ्री फायर खेलने का मन नहीं होता है, पर थोड़ा दिनों पहले मुझे फिर से अभी लगा कि चलो फ्री फायर खेलते हैं, तो बस आ गया मैं फिर से फ्री फायर लेके। और इस मैच में मैं प्रिटेंड करने का वाला हूँ कि मैं एक नूबड़ा हूँ और मेरा अभी नेट चला गया है। और इस मैच को तुम लोग one of the weirdest match बोल सकते हो। मैंने अपने लाइफ में जितने भी क्लैश स्क्वाड रैंक के मैच खेले उसमें से सबसे ज़्यादा वियर्डेस्ट मैच यही वाला था, क्योंकि सबसे पहली बात तो ये है कि देखो अभी फर्स्ट राउंड चल रहा है। फर्स्ट राउंड में मैं अभी प्रिंटेड प्रिटेंड कर रहा हूँ कि मेरा तो नेट चला गया और मैं ढूंढ रहा हूँ, यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ, एकदम लिटरली मैं खड़ा हुआ हूँ। और उसके बाद मैंने चेक किया, सबके सब गोल्ड के प्लेयर है, तो मुझे उतना उम्मीद भी नहीं था इन लोगों से कि ये लोग बहुत बढ़िया खेलेंगे। और मुझे ये लग रहा था कि मैं अकेले ही इन चारों को मार सकता हूँ, और होता भी यही है मैक्सिमम मैच में, मैचेस में कि मैं जब मतलब चारों को मैं अकेला मार ही सकता हूँ, ऐसे प्लेयर्स अभी मुझे देते हैं, क्योंकि मैंने मैंने खेलना छोड़ दिया है और उसकी वजह से इनको लगता है कि मैं जो है खेल नहीं पाऊँगा। पर मैंने तो मैं तो मैं तो एक प्लेयर था ना पहले पहले तो मुझे खेलने का आदत था ना, मैं तो गोल्ड का प्लेयर तो नहीं हूँ ना, हीरोइक का प्लेयर तो हूँ कम से कम। तो उसका जो एक्सपीरियंस था वो मेरे काम मेरे काम में आ जाता है। तो इसकी वजह से होता ही है कि मुझे जो है ये एनिमीज जो है बहुत ज़्यादा आसान लगने लगते हैं। तो अभी देख सकते हैं जोन जो है छोटा हो रहा है। अभी भी मैं अभी भी मैं प्रिटेंड ही कर रहा हूँ कि मेरा जो नेट चला गया वो मेरा दोस्त आके मुझे देख रहा है और चला जा रहा है। दोस्त नहीं, क्या बोल रहा हूँ, ये तो मैच मेकिंग में आया था। तो अभी मैं भाग के जा रहा हूँ जा रहा हूँ और जाते जाते देख रहा हूँ कि अभी टू वर्सेस टू है, मतलब मुझको छोड़ के अगर बात किया जाए तो वन वर्सेस टू है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो अभी भी फेयर गेम है। पर तब हुआ एक एकदम खतरनाक वाला चीज़ हुआ। ये देखो मेरे सामने से ये एनिमी जो है क्रॉस करके चला गया, पर उसने मुझे देखा नहीं, और देखा ही नहीं, सिर्फ देखा होगा शायद, पर उसने जो है मुझे कुछ मतलब क्या बोलूँ मैं उसको, मेरी तरफ घूम के देखा भी नहीं और चला भी गया। और मैं जाके अपने टीममेट को रिवाइव कर दिया। ये मेरे लिए एक वियर्ड चीज़ था, क्योंकि ऐसा लिटरली मेरे साथ कभी नहीं हुआ था कि मैं सामने से गुजर जाऊँ और मुझे वो देखे भी ना, देखे भी ना। तो कोई नहीं, अभी फिर से टू वर्सेस टू आ चुका है। मैंने सोचा कि चलो कोई नहीं, अभी एक चैलेंज करते हैं, जब तक मेरा टीममेट जो है, एक भी टीममेट जो है बचा रहेगा तब तक मैं गन को जो है हाथ भी नहीं लगाऊंगा, हाथ भी नहीं लगाऊंगा, नहीं यूज़ नहीं करूंगा, गन यूज़ नहीं करूंगा। तो मैंने वही करने का सोच लिया, और मैंने वैसे भी गन खरीदा नहीं था, तो करने का मेरे पास कुछ था ही नहीं, सिर्फ जाके वहाँ, वहाँ से निकलने के अलावा। और मैं वहाँ से भी उसके डेड बॉक्स से भी गन उठाना भूल गया। उसके बाद देखा कि मेरे जो टीममेट्स है वो तो एक और मतलब किस्म के नूबड़े हैं, वो नीचे उतर गए। पर कोई नहीं, अभी सब मर चुके थे, मैंने गोली चलाना स्टार्ट किया, पर वो तब जो है बहुत ज़्यादा लेट हो चुका था, तो मैं मर गया। तो अभी बात करते हैं राउंड टू की। अभी वियर्ड जो चीज़ मैंने बोला और नाम टाइटल में तुम लोगों ने देखा वियर्ड, तो वो अभी भी बाकी है। तो सेकंड राउंड में मैं एक एम पी फाइव खरीद लिया और उसके साथ एक ग्लूअल खरीद लिया और बाकी मेरे पास कुछ पैसा बचा नहीं तो मैंने कुछ खर, मुझे कुछ मैं कुछ खरीद भी नहीं पाया। तो अभी मैं ऐसे ही भाग रहा था, मैं सोच रहा था कि वैसा ही कंटिन्यू करूँगा अभी भी कि जब तक जो है कोई प्ले मेरा जो टीममेट्स है वो ब-, ज़िंदा होंगे मैं जो है गन को हाथ भी नहीं लगा, नहीं लगाऊंगा। तो इसलिए मैंने सोचा कि अभी सामने अगर जाऊंगा तो, तो मैं मरूंगा या तो वो मुझे मार देंगे, ऐसे ही मैं अगर जा, चला जाऊंगा, तो इसलिए मैं इस कंटेनर के पीछे आके छुप गया। पर उसके बाद हुआ तांडव, मतलब लिटरली सीरियसली बोल रहा हूँ, मेरे साथ ये होता है, पहले भी होता है, पर अभी देखो मेरा गेम जो है लिटरली फ्रीज हो जाएगा। मतलब क्या बोलूँ मैं, मेरे ये देखो फ्रीज हो गया मेरा गेम। तो ये फ्रीज होने के बाद मुझे तो अभी पता चल चुका था कि अभी ये राउंड भी गया, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, मुझे गेम को जो ऑफ करना पड़ेगा, उसके बाद फिर से उसको काट के उसके बाद फिर से ऑन करना पड़ेगा, नहीं तो ये गेम जो है चालू नहीं होने वाला है। तो मैंने एक बार कोशिश किया पर देखा कि नहीं हुआ, वो ऐसे ही क्रैश हो गया फिर से। तो मुझे रैम क्लियर करके फिर से जो है गेम को चालू करना पड़ा। गेम को चालू करने के बाद रिकनेक्ट होने के बाद मुझे दिखाया कि वो राउंड जो है हम लोग हार चुके हैं ऑलरेडी, नहीं हार नहीं, हारे नहीं थे, जीत चुके थे ऑलरेडी। और अभी जो है नेक्स्ट राउंड की बारी आ चुका था, वन वन पे जो है गेम आके अटक गया था। मैं तो मर गया था, इसलिए मुझे फिर से जो है गन खरीदना पड़ गया। कोई नहीं, एक गन तो खरीद ही सकता हूँ। तो अभी बारी था राउंड थ्री की, जहाँ पे वन वन पे टाई था और मैंने सोचा छोड़ो छोड़ो टीममेट को बा-, अ, छोड़ो, मैं खुद मारूंगा और मार के जो है मैन ऑफ द मैच मैं अभी लूंगा, ये एडम अभी अपना खेल दिखाएगा, ए-, ये सोच के मैं निकल पड़ा। और निकलने के बाद क्या हो सकता है फिर से, लिटरली मेरा फिर से गेम क्रैश हो गया। तो गेम क्रैश मतलब रिकनेक्ट होने के बाद मैं जब वापस आया तो मैं कुछ इस, इस तरीके की इस जगह पे खड़ा हुआ था। तो तभी मु-, मुझे याद आया कि मुझे जो है अपना मेरा जो टीममेट्स है अभी भी बचे हुए हैं, तो मैं तो गोली नहीं चला सकता। तभी मुझे सामने से दिख गया कि एनिमीज जो है मेरे तरफ ही आ रहे हैं और आके लिटरली ये बंदा, तुम देखो मतलब यहाँ पे मैं बैठा हुआ हूँ, लिटरली वहाँ पे खड़ा हुआ है। अगर मैं चाहता तो इसको आराम से मार सकता था, पर मैंने सोचा कि कोई नहीं, चैलेंज लिया है तो छोड़ो, नहीं मारूंगा। उसके बाद मैंने सोचा एक ठीक है कोई बात नहीं, मैं गन से तो नहीं मार सकता, हाथ से तो मार सकता हूँ ना। यहाँ पे दो लोग, दो बंदे जो है मेरे सामने कंटिन्यूअसली खड़े हुए हैं, देख सकते हो। अगर जब तक मेरे टीममेट जो है नॉक नहीं होते मैं नहीं मार सकता, इसलिए मैंने सोचा कि छोड़ो नहीं मारूंगा। उसके म-, अभी लिटरली तीन बंदा मेरे सामने खड़ा था, पर मैंने फिर भी नहीं मारा। मैंने सोचा जाने दो, बाद में देखा जाएगा। और यहीं पे मेरे जो है सबसे बड़ा गलती थी, मुझे बाद में पता चला। देखो ये देखो, एक और बंदा मेरा, मेरी टीम का नॉक हो चुका है। अभी जो लास्ट वाला बंदा है, मतलब चार नंबर वाला बंदा है जो कि अभी भी बचा हुआ है, वो भी अभी थोड़ी देर में ही नॉक होने वाला है। तो उसमें अभी ज़्यादा कुछ मैं कर नहीं सकता। अब अभी जो है आ गया है टू वर्सेस टू का मैच फिर से, तो डबल किल उस, उसने कर लिया है, पर वो जो है फिर नॉक हो गया। अभी मैं आसानी से जो है गन चला सकता हूँ, क्योंकि मुझे जो है अभी परमिशन मिल चुका है गन चलाने का। तो अभी मैं वेट कर रहा था कि कब वो बाहर निकले। मैंने मारने की कोशिश किया पर डैमेज 21 का से ज़्यादा गिरा ही नहीं। तो उसके बाद मुझे पता चला कि मेरे इस साइड भी एक बंदा है जो कि उस साइड से घूम के आने की कोशिश कर रहा था, और इस साइड पे मतलब सामने भी एक बंदा था। तो मैंने सोचा कि इसको सबसे पहले मारूंगा, तो मैं घूम के चला गया उसको मारने के लिए।
और घूम के घूम के एकदम एक किलोमीटर दूर से घूम के घूम के जाने के बाद मुझे पता चला कि वो यहाँ पे खड़ा हुआ है, तो मैंने उसको आराम से मार भी दिया। बहुत ही सिंपल सा एकदम टास्क था। अभी सिंपली एक और बंदा जो है बचा हुआ था, उसको मारने मारने से ये जो विक्ट्री है ये हम लोगों का हो जाता। तो तभी मुझे याद आया कि वो जो है उस तरफ है, उस तरफ था वो वाला बंदा। तो मैं यहाँ पे गार्ड लेके खड़ा हुआ था और मैंने सोचा कि अभी ये पीछे से घूम के जाऊँगा और उसके बाद उसको मारूंगा, पर तभी मुझे याद आया कि मैंने उसको नॉक छोड़ दिया था, तो वो जो है रिवाइव करने ज़रूर जाएगा।
చిప్పుగా నేను ఆట ఆడుతావు ఇది కాడు మాతేందా
तो अभी मैं जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकला और देखा कि हाँ वो रिवाइव भी कर रहा था, तो मैंने उसको जाके मार दिया।
Kill.
डबल किल करके मैंने विक्ट्री जो है ले लिया।
उनको बांध जाओ भाई పోయేదా
अभी भी वेट थिंग जो है होना बाकी है, रुक जाओ, सोच रहे हो कि ये कहाँ से वियर्ड हो गया है ना।
అన్న
तो तुम लोगों को पता ही होगा कि मेरे पास वाईफाई नहीं है, मैं अपने नेट से ही सब कुछ काम करता हूँ। तो अभी वियर्ड थिंग्स की अगर बात करूँ और मेरा नेट जो है मुझे धोखा ना दे, ये हो सकता है?
అంత వేరే పోతాను రూమ్ కొన్నాడు రోజు.
मतलब कितने बार ऐसा हुआ है तुम लोगों के साथ मैं खेल रहा हूँ और मेरा नेट जो है ऐसे ही गायब हो जाता है, तो उसकी वजह से मैं खेल नहीं पाता हूँ। और ऐसा ही हुआ आज भी, देख सकते हो मेरा पिंग जो है ट्रिपल नाइन हो चुका है, मतलब मेरा नेट जो है मुझे धोखा दे चुका है। तो देखते हैं अभी कि ये नेट जो है कब तक वापस आ पाता है और ये मैच मैं जीत पाता हूँ या नहीं। तो पर थोड़ी देर बाद भी बाद ही जो मेरा नेट है वो वापस आ गया, पता नहीं कैसे वापस आ गया, पर वापस आ गया। तो उस इसकी वजह से मैं जो है अभी चला गया, क्योंकि चैलेंज जो है अभी भी बाकी बर, बरकरार था।
First blood. Double kill.
तो अभी तुम लोग मेरे पिंग की तरफ देखो, मेरा पिंग जो है 176, 177 ऐसा है। तो अभी इस पिंग में ये कैसे पॉसिबल है तुम लोग मुझे खुद बताओ। ये देखो एक सौ, one hundred ten, one hundred ten, one hundred ten, मैं मारे जा रहा हूँ, देखो लिटरली मैं मारे जा रहा हूँ उसको, देखो कितना बार मैंने मारा, ये देखो फिर से, फिर से देखो दोनों को, दोनों को सिंगल एक प्लेयर को नहीं, मैं दोनों को जो है मारे जा रहा हूँ, मारे जा रहा हूँ, पर वो तो इमोर्टल है भाई, वो कैसे मर सकते हैं, वो कैसे मर सकते हैं लिटरली तुम खुद ही बताओ ना। मैं मारे जा रहा हूँ, मारे जा रहा हूँ, वो नहीं मर रहे हैं। और एक तो वहाँ पे जोन पे नॉक हो गया, पता नहीं कैसे। मेरा नेट, नेट का जो पिंग था वो परफेक्ट था तब, अभी, अभी पता है मुझे 500 के ऊपर है, पर तब मेरा पिंग परफेक्ट था, तुम लोगों ने खुद देखा 100 के करीब था, और वैसा ही मेरा नॉर्मल रहता है, उस जिससे जो आराम से जो है मेरा गेम जो है कंप्लीट हो जाता है। पर फिर भी इस बार नहीं हुआ, कैसे नहीं हुआ I don't know. उसके बाद लास्ट राउंड था, अभी मुझको गुस्सा आ गया था, मैंने सोचा छोड़ो ये चैलेंज वैलेंज को भूल जाओ और अभी धुलाई की वक्त है, धुलाई का वक्त है। तो मैंने एम पी फोर्टी खरीद लिया और मैं निकल पड़ा धुलाई करने।
तो अभी थोड़ी देर बाद ये देख सकते हो गेम जो है अभी बहुत ही इंटरेस्टिंग एक पोजीशन पे आ चुका है। मैं अकेला मेरे टीम का बचा हुआ है, उनके टीम से जो है तीन बंदे अभी भी बचा हुआ है। तो मैंने सोचा यहाँ पे जो है नॉक होगा तो मैंने एक ग्रेनेड फेंका, पर उससे कुछ फ़ायदा तो नहीं हुआ क्योंकि वो लोग सब उस तरफ से घूम के आ रहे थे। तो मैंने सोचा कि इसके पीछे मैं कंटेनर के पीछे जो है मैं वेट करता हूँ थोड़ी देर। पहले मैं इस तरफ गया, इस तरफ जाके जो है यहाँ पे देखा कि वहाँ पे एक खड़ा हुआ है, तो मैंने इसको कंप्लीट किया। पहले पहले इसको कंप्लीट कर लिया। उसके बाद मैं लिटरली जाके जो है फिर से जो है छुप गया क्योंकि अभी पीछे से वो मेरे मेरे पास जो है नहीं आ सकता था। तो इसलिए मैंने एक ग्रेनेड फेंका जो कि गलत फेंका था मैंने, पर फिर भी उससे काम तो हो ही गया। तो उसके बाद मैं लिटरली शॉटगन लेके जो है वेट करने बैठ गया। लिटरली कब वो दोनों आएंगे और मैं उसको मारूंगा और उसके बाद होगा भुइया। पर अभी भी वियर्डनेस होना बाकी बाकी है। नहीं, वियर्डनेस कुछ हुआ नहीं, कैसा वियर्डनेस हुआ तुम लोग खुद देख लेना। तो लिटरली अभी देख सकते हो हुआ ये कि मेरा जो मोबाइल है फिर से फ्रीज हो चुका है, मतलब एक थोड़ी देर पहले फ्रीज हो चुका था, इसलिए मैंने जो है अभी जंप पे जंप पे क्लिक किया। तो उसके बाद देखा कि मेरा मोबाइल जो जो है फ्रीज नहीं है, अभी छूट चुका है, पता नहीं कैसे। उसके बाद वो दोनों निकले, मैंने उन दोनों को जो है बहुत ही सिंपल से कंप्लीट कर दिया। तो यही था मेरे लाइफ का सबसे वियर्डेस्ट गेम, जहाँ पे मेरा पिंग जो है ख़राब हो गया, एक बार दो बार गेम क्रैश हो गया, गेम फ्रीज हो गया, पर फिर भी एट लास्ट मैं जीत ही गया, पता नहीं कैसे। और कोई नहीं, तो अभी नेक्स्ट वीडियो जो है माइनक्राफ्ट के ऊपर ही होगा एकदम श्योर। तो ठीक है, चलता हूँ अभी, बाय बाय। और ग्यारह तारीख के बाद आएगा वीडियो क्योंकि मेरा एग्जाम है।